Hello everyone, welcome to iQuanta. आज हम बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो में इंपॉर्टेंट टॉपिक जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते ही आते हैं, और बात हो रही है GRAND SLAM WINNERS की, जिसमें आपके ऑस्ट्रेलियन ओपन, विंबलडन हो गया, यूएस ओपन हो गया, फ्रेंच ओपन हो गया, आप नाम सुने ही होंगे। तो जिसमें इन चारों जो आपके टूर्नामेंट हैं, जो एक कैलेंडर ईयर में जो विनर हो जाता है तो ग्रैंड स्लैम विनर कहलाता है। तो अभी तक कितने, किसने सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम जीता है, तो ये शायद मुश्किल है ऐसे क्वेश्चंस ना आए। लेकिन हाँ, जो आपके कैलेंडर ईयर में, जैसे आपका एग्जाम होगा 24 में या लास्ट मंथ 23 में, तो ये सब एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं, क्योंकि साल भर में ये चारों आपके टूर्नामेंट्स होते रहते हैं। तो कौन यूएस ओपन जीता, ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता, ऐसे पूछ सकते हैं, या चारों में कौन विनर रहा, किस तरीके से, इससे रिलेटेड क्वेश्चन हर एक एग्जाम में आते हैं। चाहे हम लोग भी यूपीएससी पीएससी देते हैं, वहाँ पर भी पूछता था, बाकी आपके भी जो अपकमिंग एग्जाम्स हैं उसमें भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, तो जानना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी होगा। तो चलिए देखते हैं कौन कौन रहा विनर। खैर वही जो लीजेंड्स हैं वही जीतते हैं आपके, चाहे डीजे जोकोविच साहब हो गए, नोवाक साहब हो गए, राफेल नडाल हो गए, तो ये सब जो बड़े बड़े आपके प्लेयर्स हैं, आपके सेरेना विलियम्स हो गई, ठीक है, या आपके अदर जो वीमेंस की टॉप मोस्ट खिलाड़ी हैं, तो वही लोग जीतते आए हैं। तो उन्हीं में बस कंफ्यूजन ना हो कौन विनर था, क्योंकि इसमें भी कंफ्यूजन हो जाता है कि फ्रेंच ओपन, विंबलडन या यूएस ओपन, ऑस्ट्रेलियन ओपन में कौन जीता, कैसे क्या हुआ। तो मेनली ये चार तरीके के आपके टूर्नामेंट होते हैं ग्रैंड स्लैम में। ग्रैंड स्लैम में चार तरीके के टूर्नामेंट होते हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon और यूएस ओपन। ठीक है, साल भर में किए जाते हैं ऑर्गेनाइज। ये मिड जनवरी के आसपास स्टार्टिंग सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है ग्रैंड स्लैम। ग्रैंड स्लैम में मेनली चार टूर्नामेंट होते हैं, भी ध्यान में रखना, ठीक है ना। तो जो इन चारों टूर्नामेंट को जीत लेता है तो वो क्या कहलाता है, ग्रैंड स्लैम विनर कहलाता है। तो ये भी आपको बेसिक पता होना चाहिए। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन कहाँ होता आपका, मेलबर्न इन ऑस्ट्रेलिया, मिड जनवरी के आसपास, ठीक है, ग्राउंड वगैरह, हार्ड कोर्ट वगैरह है आपका। फ्रेंच ओपन आपका पेरिस में होता है, फ्रांस की राजधानी, मई के आसपास, मई में ऑर्गेनाइज किया जाता है, क्ले कोर्ट में किया जाता है ऑर्गेनाइज। विंबलडन आपका लंदन इन इंग्लैंड, जून जुलाई के आसपास, grass court. And the US Open New York in USA September month में होता है, और अभी हार्ड कोर्ट ग्राउंड का नाम है। ठीक है, सबसे पहले अगर देखा जाए तो इसमें स्टार्ट भी आपका क्या हुआ था, विंबलडन स्टार्ट हुआ था। अगर देखा जाए कि पूरे जो आपके टूर्नामेंट्स हैं आपके ग्रैंड स्लैम के, तो सबसे पहले Wimbledon tournament started in the year 1877। तो आप एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते, पूछ सकते हैं इसमें सबसे ओल्डेस्ट कौन सा है, ठीक है। तो ये चारों ऑप्शंस में आप क्या बताओगे, विंबलडन सबसे पुराना है, ठीक है। तो ये यहाँ पे एक क्वेश्चन आपको मिल गया। फिर finally grand slam, grand slam वही आपसे बोला ना, when a player wins all four tournaments in a calendar year he completes a grand slam. ठीक है, अगर चारों आप टूर्नामेंट एक कैलेंडर ईयर में जीत सक, जीत लेते हो, ऐसा नहीं है कि 2022 में आपने विंबलडन जीता, जो 2023 में आपने यूएस ओपन जीता, तो इस तरह एक एक साल एक एक टूर्नामेंट जीत रहे हो तो हम ग्रैंड स्लैम विनर, ऐसा नहीं है, चारों आपको जीतना होगा एक साल में, ठीक है। तो आप क्या कहलाओगे, ग्रैंड स्लैम विनर कहलाओगे। तो पहले कौन थे, 1938 में जीता था, ऑस्ट्रेलिया के थे एक प्लेयर, नाम था उनका डॉन बच, ठीक है। Don Budge became the first player to complete the grand slam, ठीक है। तो ये एक आपका इंपॉर्टेंट स्टडी का क्वेश्चन होगा। इस, इसे आपसे जो 80-90% जो चांसेस रहते हैं ना, तो वो रिसेंटली जैसे 2023 में एग्जाम दे रहे जा रहे हो तो 22 में किसने किन कौन से टूर्नामेंट में जीते, तो ये करंट अफेयर में ही मेनली पूछे जाते हैं। स्टैटिक में आपसे पूछ लिया ओल्डेस्ट कौन था, अभी देखिए था आपका टूर्नामेंट, ठीक है। पहले ग्रैंड स्लैम विनर कौन थे, थे भी आपको जानना चाहिए, मान लीजिए एग्जाम में आ गया, ठीक है। तो देखिए grand slam winning all four major championship, ठीक है। तो कौन जीते इस बार, Novak Djokovic holds the record for the most men's tennis grand slam title, 24 बार ये जीत चुके हैं अभी तक, इनके पास सबसे ज्यादा रिकॉर्ड इन्हीं के नाम है, ठीक है। तो ये आप भी ध्यान रखिएगा। अदर राफेल नडाल जो अभी तक 22 टाइटल जीत चुके हैं, Roger Federer one of the greatest player. और यहाँ पे क्वेश्चन और आपका दिख रहा है, देख रहे हैं किस देश से संबंधित है, एसोसिएटेड विद विच कंट्री, तो स्पेन के हैं Rafael Nadal, Roger Federer Switzerland से। तो ये मैच द फॉलोइंग में भी दे देता, चार महान खिलाड़ियों का नाम दे देगा, ठीक है, फिर उसके बाद कंट्रीज नाम, उन किस देश से संबंधित, मतलब किस देश के रहने वाले हैं, तो वो उसमें आपसे पूछ लेंगे इनमें से सही क्या है गलत क्या है, करेक्टली मैच कीजिए, तो ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। अक्सर पूछ लेते हैं, वन वर्ड में पूछ लेते हैं कि रोजर फेडरर किस देश से हैं, स्पेन, स्विट्जरलैंड, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, इस तरीके से। <coughs> तो आपको ध्यान में रखना। बाकी के ये सब नहीं जाएंगे, पूछेंगे आपसे नीचे कि किसने कितना जीता। टॉप 2-3 आपको याद रखना, सबसे ज्यादा आपके नोवाक साहब 24 बार, राफेल नडाल 22 बार और रोजर फेडरर 20 बार जीते हैं, ठीक है। तो टॉप 3 आपको जानना जरूरी है। गोल्डन ग्रैंड स्लैम भी होता है एक टाइटल, ठीक है। तो गोल्डन ग्रैंड स्लैम क्या होता है इसको भी जान लीजिए। Golden grand slam is completed when a player wins a gold, कहां पे, in all 4 tennis tournament as well as, चारों में गोल्ड तो जीते ही, उसके साथ ओलंपिक्स, पैरा ओलंपिक्स और यूथ ओलंपिक में भी वो गोल्ड जीते, तो ग्रैंड, गोल्डन ग्रैंड स्लैम कहलाता है, ठीक है ना। 1988 में किसने जीता, जर्मनी के Steffi Graf won the Australian Open, French Open, Wimbledon, US Open and the gold medal in the Olympics Games. सोचिए भाई साहब, ठीक, गोल्डन बॉय ही बन गए। Steffi Graf was the first player to win the golden grand slam. ये थोड़ा आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है।
क्योंकि गोल्डन ग्रैंड है, देखिए चारों में तो जीते ही, ओलंपिक में भी जीते है गोल्ड, तो बहुत बड़े खिलाड़ी हैं और पहले थे, तो इसके लिए आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अब एक एक करके हम लोग देखेंगे Australian Open, US Open, French Open, Wimbledon के 2023 में कौन विनर रहे, क्योंकि आपसे मैच द फॉलोइंग पूछ लेंगे, मेंस में कौन जीता, वीमेंस में कौन जीता, किस में किसने जीता, ठीक है, तो ये ध्यान में रखिएगा। तो सबसे पहले देखिए ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है साल के शुरुआत में, तो मेंस में जीता आपके कौन, नोवाक जोकोविच साहब ने जीता। किस देश से हैं, सर्बिया, देश भी जरूरी है आपको ध्यान रखना, ठीक है। और रनर अप भी कभी-कभी पूछ लेते हैं, उनको पता है कि आपने रट डाला है कौन कौन जीता है, लाओ रनर अप का पूछ लें, ठीक है। तो स्टेफेनोस टिसिपिपास थे आपके, ठीक है ना। फिर उसके बाद आर्याना सबलिंका वीमेंस टाइटल जीती हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन का, और बेलारूस की रहने वाली हैं, और इलेना जो थी वो रनर अप थी, ठीक है। तो ये हमने देख लिया ऑस्ट्रेलियन ओपन, और यहाँ पे थोड़ा ऑस्ट्रेलियन ओपन से रिलेटेड हम जानकारी ले लेंगे। सर्बिया के ही नोवाक जोकोविच जो अभी जीते हैं इस साल, उन्होंने सबसे ज्यादा has won the Australian Open tournament title maximum of how many times, 10 times, 10 बार जीत चुके हैं। Men single and former Australian player Margaret Court has won the Australian Open tournament title maximum 11 बार महिलाओं की कैटेगरी में ये जीती हैं, और नोवाक साहब 10 बार पुरुषों की कैटेगरी में ऑस्ट्रेलियन ओपन, ठीक है। तो ये फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट, थोड़ा थोड़ा इतना आपका अलग से, लेकिन वही है परीक्षा है, कुछ भी हो सकता है, तो आपको जानना भी जरूरी है। फ्रेंच ओपन की बात कर लेते हैं, जो कि पेरिस में होगा, फ्रेंच है तो वहीं पे ही होने वाला है, ठीक है। इस बार का नोवाक साहब यहाँ पर भी फ्रेंच ओपन में भी जीत गए और सर्बिया के हैं, देखने यहाँ पर देखिए रनर अप कोई और था, ठीक है, कैस्पर रॉड। महिला के कैटेगरी में ईगा ने जीता है, ठीक है, और ये पोलैंड की रहने वाली हैं, और कैरोलिना मुचोवा यहाँ की क्या थी, रनर अप थी। तो ये आपका फाइनली फ्रेंच ओपन का देख लेते हैं। ये स्पेन के राफेल नडाल सबसे ज्यादा फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट जीते हैं, मैक्सिमम टाइटल, और कितनी बार, 14 टाइम्स जीता है इन्होंने, ठीक है ना। और महिलाओं की कैटेगरी में यहाँ पे जीता है क्रिस एवर्ट ने, जो कि अमेरिका की रहने वाली हैं, फॉर्मर अमेरिकन प्लेयर हैं, ठीक है। तो ये मैक्सिमम 7 टाइम्स जीती हैं महिलाओं की कैटेगरी में, ठीक है ना। तो ये हम देख लिया आपका फ्रेंच ओपन। फिर उसके बाद विंबलडन का क्या हाल रहा इस बार, मेंस में कार्लोस अल्काराज़ ने जीता, ठीक है ना, ये ध्यान में रखिएगा, स्पेन के रहने वाले हैं, और रनर अप यहाँ पे नोवाक साहब थे, ठीक है, हाँ फाइनली हार गए इन्होंने। महिलाओं कैटेगरी में मार्केटा बंड्रुआजवोवा ने जीता और ये चेक रिपब्लिक की हैं, उन्स जेवियर यहाँ पे रनर अप थी, ठीक है।
यहाँ पे रोजर फेडरर सबसे ज्यादा विंबलडन जीता है, इन्होंने सबसे ज्यादा आठ बार। और फॉर्मर अमेरिकन प्लेयर मार्टिना जो जीती हैं विंबलडन सबसे ज्यादा महिलाओं की कैटेगरी में, ठीक है ना। यहाँ तो हमने विंबलडन का फैक्ट देख लिया। And the last is US Open. US Open कौन जीता? नोवाक साहब ने फाइनली फिर यहाँ से जीत लिया डैनियल को हरा के। और महिलाओं कैटेगरी में कोको गॉफ, तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। यूएस ओपन के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वैसे भी पूछ लेंगे आपसे अलग से यूएस ओपन करके, या फिर आपका ग्रैंड स्लैम के फॉर्म में भी पूछ सकते हैं। तो अमेरिका की रहने वाली हैं और आर्याना को इन्होंने हराया। बिल टिल्डन सबसे ज्यादा यूएस ओपन टाइटल जीते हैं सात बार, ठीक है। और यहाँ पे नॉर्वे के प्लेयर हैं क्रिस मोल्ला, मैरी मुलरी ने सबसे ज्यादा आपके आठ बार महिलाओं की कैटेगरी में इन्होंने जीता है, ठीक है। अब क्वेश्चन वगैरह सिंपल से ऐसे ही पूछे जाएंगे आपसे कि how many grand slams tennis tournaments are organise every year, तो कितने होते हैं टोटल? आपके चार होते हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon और यूएस ओपन, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन आएंगे, ऑप्शन देंगे चार थे, तो आपको याद रहना जरूर। Which player won the men's single title of the Australian Open, तो हमने सारी चीजें देखी ली है कौन कौन जीता। अगर उस आप अच्छे से दो चार बार देख लोगे तो सारे आंसर के क्वेश्चन, क्वेश्चन के आंसर आप आसानी से कर दोगे। सर्बिया के नोवाक साहब ने जीता। Which player won the women single, ते भी आपने देखना आर्याना ने जीता, तो ठीक है। तो पुरुष की और महिलाओं की कैटेगरी पूरी तरीके से आपको याद रखना होगा। Men single title French Open, US Open, ठीक है, विंबलडन, ये ध्यान में रखना क्या पूछ रहा है, नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे। कंफ्यूजन को दूर करने के लिए नंबर ऑफ टाइम्स आपको रिवीजन किए रहोगे ना, तो कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि घूम फिर के भी देखिए नोवाक ही हैं, राफेल ही हैं, आपके <coughs> हरियाणा ही हैं। वीमेंस टाइटल में फ्रेंच ओपन में कौन जीता, ये भी आपने देखना, इग्ना ने जीता, ठीक है ना। तो ऐसे ही क्वेश्चन सिंपल से आएंगे और आप आसानी से कर लोगे, ठीक है ना। हम मेन सिंगल टाइटल विंबलडन किसने जीता, कार्लोस ने, ठीक है। देखो सब में आपके किसने जीता है, नोवाक ने, कार्लोस यहाँ पे विंबलडन में है, तो यहाँ आप कंफ्यूज ना हो जाए, नोवाक को ना मार दें, सही जवाब इसलिए ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो फिर उसके बाद सिंगल किसने विंबलडन जीता, तो ये आपके मार्केटा हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हैं और अपने सारे जवाब दे सकते हैं और फाइनली मनचाहा नंबर भी अपने एग्जाम में पा सकते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूं कि सारी चीज़ें समझ में आई होंगी और आपके लिए फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जो एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक है, क्वेश्चन आता ही आता है स्पोर्ट्स से, स्पोर्ट्स में खासकर ये टॉपिक तो चुन ही लेते हैं ग्रैंड स्लैम या आपके चारों जो उसके अंदर टूर्नामेंट है अलग अलग करके पूछ सकते हैं, एक साथ भी पूछ लेते हैं। तो आपको पूरी तरीके से अलर्ट रहना होगा, तैयार रहना होगा, रिवाइजेशन बार बार कर लोगे तो आसानी से सभी क्वेश्चंस के आंसर दे लोगे, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ, नए क्लासेस के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले एग्जाम में आप पूरी तरह से अवेयर रहें, अपडेट रहें और सारे क्वेश्चंस धड़ाधड़ करते चले जाएं। Bye bye, take care to all of you, good luck.